हर रूप में माँ स्वीकार है जब मुझको भी तुम स्वीकार करो। माँ से पहले मैं नारी हूँ, माँ से पहले मैं नारी हूँ, हर नारी का सम्मान करो, हर नारी का सम्मान करो। प्यारे बच्चों सुप्रभात। आज हम class 12th के bhaktin पाठ की चर्चा करेंगे जिसकी लेखिका महादेवी वर्मा है। तो सबसे पहले लेखिका परिचय की बात करते हैं। लेखिका महादेवी जी का जन्म 1907 ईस्वी सन फ़र्रूखाबाद उत्तर प्रदेश में हुआ था और 1987 इलाहाबाद में इनका निधन हुआ था। इनकी प्रमुख रचनाएं दीपशिखा, यामा इनकी कविता संग्रह हैं और श्रृंखला की कड़ियाँ, आपदा, संकल्पिता, भारतीय संस्कृति के स्वर इनके निबंध संग्रह हैं। अतीत के चलचित्र, स्मृति की रेखाएं, पथ के साथी, मेरा परिवार इनके संस्मरणात्मक रेखाचित्र हैं। प्रमुख पुरस्कार ज्ञानपीठ पुरस्कार, भारत भारती पुरस्कार, पद्मभूषण पुरस्कार इनको प्राप्त हुए। साहित्य सेवी और समाज सेवी दोनों रूपों में महादेवी वर्मा जी की प्रतिष्ठा रही है। गांधी जी की दिखाई राह पर अपना जीवन समर्पित कर उन्होंने शिक्षा और समाज कल्याण के क्षेत्र में निरंतर कार्य किया। नारी समाज में शिक्षा प्रसार के उद्देश्य से उन्होंने प्रयाग महिला विद्यापीठ की स्थापना की। कविताओं में वे अपने आन, अपनी आंतरिक वेदना और पीड़ा को व्यक्त करती हुई इस लोक से परे किसी और सत्ता की ओर अभिमुख दिखलाई पड़ती हैं। गद्य रचनाओं में उनका गहरा सामाजिक सरोकार स्थान पाता है। समाज के शोषित पीड़ित तबके को उन्होंने अपनी गद्य रचनाओं में नायकत्व प्रदान किया है। यानी उनकी गद्य रचनाओं के जो पात्र हैं, प्रमुख पात्र हैं, वो शोषित पीड़ित तबके के लोग हैं। बहुत ही छोटे पात्र लोगों को उन्होंने अपने रचनाओं का प्रमुख पात्र बनाया है, चाहे वो भक्तिन हो, चाहे वो घीसा हो या फिर कोई अन्य। यहाँ पर बात करते हैं महादेवी वर्मा जी की कुछ प्रसिद्ध पंक्तियों की। मैं नीर भरी दुख की बदली, मैं नीर भरी दुख की बदली, विस्तृत नभ का कोई कोना, मेरा न कभी अपना होना। इतिहास यही परिचय इतना, इतिहास यही, उमड़ी कल थी मिट आज चली, मैं नीर भरी दुख की बदली, उनकी प्रसिद्ध पंक्तियां हैं। अब बात करते हैं बच्चों bhaktin पाठ के सारांश की। bhaktin महादेवी जी का प्रसिद्ध संस्मरणात्मक रेखाचित्र है। इसमें लेखिका ने अपनी सेविका bhaktin के अतीत और वर्तमान का परिचय देते हुए उसके व्यक्तित्व का बहुत दिलचस्प खाका खींचा है। महादेवी जी के घर में काम शुरू करने से पहले उसने कैसे एक संघर्षशील, स्वाभिमानी और कर्मठ जीवन जिया, कैसे पितृसत्तात्मक मान्यताओं और छल छद्म भरे समाज में अपने और अपनी बेटियों के हक की लड़ाई लड़ती रही bhaktin, और उसमें हार कर कैसे जिंदगी की राह पूरी तरह बदल लेने के निर्णय तक पहुंची, इसका अत्यंत संवेदनशील चित्रण इस पाठ में हुआ है। परिस्थितिवश अक्खड़ बनी पर लेखिका के प्रति अनमोल आत्मीयता से भरी bhaktin के बहाने स्त्री अस्मिता की संघर्षपूर्ण आवाज के रूप में भी इस पाठ को पढ़ा जाना चाहिए। यानी bhaktin पाठ के माध्यम से लेखिका महादेवी वर्मा जी के द्वारा स्त्री अस्तित्व, स्त्री गरिमा के संघर्ष की कहानी bhaktin के माध्यम से लिखी है। यहाँ पर लेखिका महादेवी वर्मा जी के द्वारा लिखी गई है।
अब बात करते हैं कि इस पाठ में भक्तिन के जीवन की चार प्रमुख घटनाओं का चित्रण किया गया है लेखिका के द्वारा। वह कौन कौन सी हैं? बचपन, जिसमें उनका नाम, भक्तिन का नाम लक्ष्मण या लक्ष्मी हुआ करता था, पिता से किस तरह से प्यार मिलता था, जो उनकी सौतेली माँ थी वो उनसे कुड़ती थी, उन पर अन्याय करती थी और बचपन में ही उनका बाल विवाह कर दिया गया था। दूसरा जो रूप है वह है ससुराल में सदबा के रूप में, जब उनके पति उनके साथ थे और उनका वैवाहिक जीवन कितना सुखमय था, किस तरह से पति से प्यार मिलता था। उन्होंने तीन तीन बेटियों को जन्म दिया और बेटियों को जन्म देने के कारण उनकी जो जेठानियाँ और सास थीं वो उनसे जलती थीं, कुड़ती थीं। उसके बाद जब पति, उसका तीसरा जो पड़ाव आता है उनके जीवन का ससुराल में विधवा के रूप में, जब उनके पति गुजर जाते हैं भक्तिन के, और पति के गुजरने के बाद किस तरह से जेठ जेठानियाँ उन पर अन्याय करते हैं, उनकी संपत्ति को हड़पने का प्रयास करते हैं, उनकी बेटी पर दोषारोपण करते हैं, ये समस्या उनके सामने आती है और इन सबसे लड़ते लड़ते वह हार जाती हैं और अंत में सब कुछ छोड़ छाड़ करके शहर आ जाती हैं, जहाँ पर वह चौथा जो पड़ाव है वो लेखिका की सेविका के रूप में अपना जीवन व्यतीत करती हैं, भक्तिन के रूप में। तो ये भक्तिन के जीवन की चार घटनाओं का उल्लेख इस पाठ में किया गया है। अब बात करते हैं बच्चों अर्थ ग्रहण संबंधी प्रश्नों की, कि इस तरह के जो अर्थ ग्रहण संबंधी प्रश्न है इस तरह के आ, आ सकते हैं। एक गद्यांश का एग्जाम्पल देते हैं यहाँ पर पाठ से। जीवन के दूसरे परिच्छेद में भी सुख की अपेक्षा दुख ही अधिक हैं। जब उसने गेहुए रंग और बटिया जैसे मुख वाली, बटिया जैसे मुख वाली यानी सुंदर पहली कन्या के दो संस्करण और कर डाले, यानी पहली बेटी के बाद दो बेटियों को और जन्म दे दिया, तब सास और जेठानियों ने होठ बिचकाकर उपेक्षा प्रकट की। उचित भी था, क्योंकि सास तीन तीन कमाऊ वीरों की विधात्री बनकर मचिया के ऊपर विराजमान पुरखिन के पद पर अभिषिक्त हो चुकी थी और दोनों जेठानियां काकभुशुंडी जैसे काले लालों की क्रमबद्ध सृष्टि करके इस पद के लिए उम्मीदवार थीं। छोटी बहू के लीक छोड़कर चलने के कारण उसे दंड मिलना आवश्यक हो गया। अब प्रश्न बनता है इसमें, भक्तिन के जीवन के दूसरे परिच्छेद में ऐसा क्या हुआ जिसके कारण उसकी उपेक्षा शुरू हो गई? तो ऐसा हुआ था भक्तिन के द्वारा बेटी को जन्म देना। भक्तिन के द्वारा जब बेटी को जन्म दिया गया तो उसकी सास और जेठानियाँ उसकी उपेक्षा करती थीं, उस, उसको अप, उसका अपमान करती थीं, अपमानित करती थीं। जबकि आज के समाज में ऐसा नहीं है, हमें बेटा और बेटी दोनों को समान महत्व देते हैं, चाहे बेटा हो या बेटी, दोनों ही खुशी का अवसर होता है, हमें खुशी मनानी चाहिए। लेकिन भक्तिन की जेठ और जेठानियों ने ऐसा नहीं किया, उसे अपमानित किया। दूसरा प्रश्न इसमें बन सकता है कि लेखिका की राय में भक्तिन की उपेक्षा उचित थी या नहीं? तो लेखिका की राय में भक्तिन की उपेक्षा उचित नहीं थी, क्योंकि बेटा और बेटी को जन्म देना ये किसी के बस की बात नहीं है, ये तो कुदरत की देन है, ईश्वरीय देन है, चाहे बेटा हो या बेटी हो, हमें दोनों को ही प्यार देना चाहिए, दोनों को ही पढ़ाना लिखना चाहिए और उनके जन्म पर खुशी मनानी चाहिए।
तीसरा प्रश्न इसमें बनता है कि जेठानियों को सम्मान क्यों मिलता था? तो जेठानियों को सम्मान इसलिए मिलता था क्योंकि उन्होंने पुत्रों को जन्म दिया था, इसलिए उनको इज्जत सम्मान मिलता था। चौथा इसमें प्रश्न बन सकता है कि छोटी बहू कौन थी, उसने कौन सा अपराध किया था? तो छोटी बहू भक्तिन थी और उससे अपराध यही हुआ था कि उसने बेटी को जन्म दिया था। तो हमारी नज़र में यह भक्तिन का कोई अपराध नहीं था, क्योंकि बेटा और बेटी को जन्म देना एक कुदरत की देन है, ईश्वरीय देन है, और बेटा हो या बेटी हो हमें दोनों की खुशी मनानी चाहिए, दोनों को प्यार करना चाहिए। अब बात करते हैं बच्चों भक्तिन की पारिवारिक पृष्ठभूमि। तो भक्तिन झूसी गांव के एक गोपालक, गोपालक यानी गाय को पालने वाले की इकलौती संतान थी। इसकी, उसकी जो माता का, भक्तिन की माता का देहांत हो गया था। फलतः भक्तिन की देखभाल बेमाता यानी सौतेली माँ ने की। पिता का उस पर बहुत ज़्यादा प्यार था। पाँच वर्ष की आयु में ही उसका विवाह हडिया गांव के एक ग्वाले के सबसे छोटे पुत्र के साथ कर दिया गया। नौ वर्ष की आयु में उसका गौना, गौना मीन्स विदाई कर दी गई। बेमाता उससे ईर्ष्या करती थी, कुढ़ती थी। उसने उसके पिता की बीमारी का समाचार तक भक्तिन के पास नहीं भेजा था। तो ये थी उसकी पारिवारिक पृष्ठभूमि भक्तिन की। अब बात करते हैं ससुराल वालों का भक्तिन के प्रति व्यवहार कैसा था। तो भक्तिन के ससुराल वालों का व्यवहार उसके प्रति अच्छा नहीं था। घर की महिलाएं चाहती थीं कि भक्तिन का पति उसकी पिटाई करे, उस पर अत्याचार करे, वे उस पर रौब जमाना चाहती थीं। इसके अतिरिक्त भक्तिन के तीन कन्याओं को जन्म दिया। भक्तिन ने तीन कन्याओं को जन्म दिया, जबकि उसकी सास व जेठानियों ने लड़के पैदा किए थे। इस कारण उसे सदैव प्रताड़ित किया जाता था। पति की मृत्यु के बाद उन्होंने भक्तिन पर पुनर्विवाह के लिए दबाव बनाया, उसकी विधवा लड़की के साथ जबरदस्ती की। अंत में भक्तिन को गांव छोड़ना पड़ा और गांव छोड़कर वो शहर पहुंच गई। तो ये ससुराल वालों का भक्तिन के प्रति व्यवहार था जो बहुत ही गंदा था, अच्छा बिल्कुल नहीं था। अब बात करते हैं भक्तिन के चरित्र चित्रण की, यानी भक्तिन के, भक्तिन की विशेषताएं। इस पाठ के आधार पर जो भक्तिन की विशेषताएं हो सकती हैं, भक्तिन का चरित्र चित्रण हो सकता है, भक्तिन की चारित्रिक विशेषताएं हो सकती हैं, वो ये हैं। सबसे पहला व्यक्तित्व, यानी भक्तिन का व्यक्तित्व कैसा था। तो भक्तिन अधेड़ उम्र की महिला है, उसका कद छोटा व शरीर दुबला पतला था, उसके होठ पतले और आंखें छोटी थीं। उसके बचपन का नाम लक्ष्मी यानी लक्ष्मण था और उसने बाद में अपना नाम, आ, असली नाम छुपा करके भक्तिन रख लिया था। दूसरी भक्तिन के चरित्र की विशेषता हो सकती है परिश्रमी। वह बहुत ही परिश्रमी और कर्मठ महिला थी, स्वाभिमानी महिला थी, संघर्षशील, जीवन भर उसने संघर्ष किया, मेहनत की, परिश्रम किया, समस्याओं का सामना किया। आदर्श माता, वह एक ममतामयी अच्छी माँ थी। वह अपनी बेटियों को बेटों से भी ज़्यादा प्यार करती थी, बेटों जैसा प्यार करती थी अपनी बेटियों को। और सहृदय, भक्तिन के हृदय में किसी के प्रति दुर्भावना नहीं थी। भक्तिन का हृदय बिल्कुल साफ और पाक था, बहुत ही सुंदर हृदय, हृदय था, सबके प्रति दया और करुणा भावना से, प्रेम से युक्त था। सच्ची सेविका, भक्तिन महादेवी वर्मा जी के यहाँ रहते हुए पता चलता है कि किस तरह से वह एक अच्छी और सच्ची सेविका थी, किस तरह से पूरी निष्ठा और ईमानदारी के साथ काम किया करती थीं, लेखिका की सेवा किया करती थी, जिसके आधार पर हम कह सकते हैं कि भक्तिन एक सच्ची सेविका थी।
मैं नारी के ऊपर, महिला के ऊपर कहना चाहूँगा बच्चों, माँ बेटी पत्नी बहन, माँ बेटी पत्नी बहन, नारी रूप हजार, नारी से रिश्ते सजे नारी से परिवार, नारी से रिश्ते सजे नारी से परिवार। तो bhaktin पाठ यहाँ पर समाप्त होता है। यदि वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।